दोस्तों, अगर आपका Voter ID Card खो जाता है या फिर आपका Voter ID Card का नंबर नहीं है आपके पास, या फिर आप Voter ID Card नया अप्लाई किए थे लेकिन वो आपका Voter ID Card बनकर आपके घर पर नहीं आया, या फिर Voter ID Card प्राप्त करने के लिए आपके पास कोई भी प्रूफ नहीं है, तो आप कैसे original Voter ID Card post office के द्वारा कैसे मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको सारा डिटेल्स बताने वाला हूँ, लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप original Voter ID Card post office के द्वारा कैसे आप मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखना है, कहीं पर भी आपको वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर आप स्किप करेंगे फिर आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखना है, लास्ट तक देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। Original Voter ID Card मंगवाने के लिए इस वेबसाइट में आना होगा, N B S P dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस वेबसाइट में आएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ से आप कैसे अपना ओरिजिनल Voter ID Card कैसे मंगा सकते हैं, चाहे आपका, चाहे आपका Voter ID Card खो गया हो या फिर आपका Voter ID Card का नंबर भी पता नहीं, कुछ भी नहीं हो, तो आप भी बड़े आसानी से ओरिजिनल Voter ID Card इस वेबसाइट की मदद से पोस्ट ऑफिस के द्वारा मंगा सकते हैं। इस वेबसाइट में आने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको थर्ड में एक ऑप्शन मिल जा रहा है वाटर पोर्टल, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। अगर वाटर पोर्टल में अगर आप पहले से इसमें लॉगिन कर लिए हैं, रजिस्टर हो गए हैं, तो यहाँ से आप अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी जो भी आप है उसको इंटर कर लेंगे और पासवर्ड यहाँ पर आपको फिल कर देना है। और फिर यहाँ पर आपको कैप्चा जिस तरह दिया हुआ है यहाँ पर आपको इस तरह से करने के बाद यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर दोस्तों इसमें आप नया यूजर हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट एन अकाउंट, इस अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको क्रिएट your account, तो यहाँ से आपको एक नया अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्टर करने के लिए दो ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर आप अपने जीमेल आईडी के माध्यम से भी कर सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल नंबर के भी माध्यम से कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम मोबाइल नंबर को इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। जो भी आप पासवर्ड, जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं उस पासवर्ड को यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से री इंटर पासवर्ड कर देना है, कंफर्म पासवर्ड। पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह से मिल जाएगा कैप्चा। तो यहाँ पर आपको इसका आंसर बताना है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा दिया हुआ है सोलह प्लस पाँच तो बराबर इसका कितना होगा सोल्यूशन। तो यहाँ पर आपको इस तरह से टाइप कर देना है। यहाँ पर आपको आंसर देने के बाद यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट अकाउंट। क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं welcome to the voter portal. तो यहाँ पर मेरा हो गया है रजिस्टर। अब यहाँ से आपको welcome का ऑप्शन मिलेगा, welcome के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको फोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, Replacement Of Voter ID इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जिसका भी Voter ID कार्ड मंगवाना चाहते हैं पोस्ट ऑफिस के द्वारा, उसका नाम यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सरनेम फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना और यहाँ पर आपको अपना सेलेक्ट कर लेना स्टेट, जो भी आपका स्टेट है उस स्टेट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों मेल और फीमेल जेंडर आपको यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नाम आ गया है। जिसका भी आप Voter ID कार्ड यहाँ पर पोस्ट ऑफिस के द्वारा मंगवाना चाहते हैं उस तरह से यहाँ पर आपका नाम शो करेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप देखते हैं do you already have voter ID number. अगर आपके पास Voter ID कार्ड नंबर है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर Voter ID नंबर यहाँ पर आपको फिल करना है। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फेच डिटेल्स का ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे फेच डिटेल्स तो दोस्तों आपका जितना भी Voter ID कार्ड के अंदर जितना बायोडाटा है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपके पास Voter ID कार्ड नंबर नहीं है तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको प्रोसीड का ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोसीड का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप कर देना है। नाम टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको माता पिता या गुरु का नाम यहाँ पर आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद दोस्तों फिर यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ टाइप कर देना है। डेट ऑफ बर्थ टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका स्टेट है उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पर आपको जिला सेलेक्ट करना है, जो भी आपका जिला है उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र है उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर मिल जाएगा सर्च, तो सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सर्चिंग हो रहा है, देख सकते हैं searching record in 91 crore records please wait. तो यहाँ पर आपको वेट करना और यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नाम आ गया और यहाँ पर मेरा एपिक नंबर भी यहाँ पर शो कर रहा है। यहाँ पर सारा डिटेल्स शो करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा चीज़ आपका दिखाएगा, भाग संख्या, पार्ट नंबर, सीरियल नंबर और आपका स्टेट, सारा चीज़ यहाँ पर आपका डिटेल शो करेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा continue for replacement of voter ID, तो इसको आपको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा कंटिन्यू, तो कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जैसे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड किया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मेरा सक्सेसफुली हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको क्या रीज़न लिखना है, यहाँ पर आप अपना voter ID card post office के द्वारा क्यों मंगवाना चाहते हैं उसका यहाँ पर आपको रीज़न लिखना है। अगर आपका Voter ID Card खो गया तो यहाँ पर इसको भी लिख सकते हैं लॉस्ट Voter ID Card, या फिर आपका Voter ID Card अभी तक आपको नहीं मिला, अगर आप नया Voter ID Card बनवा लिए हैं और अभी तक आपको नहीं मिला है तो यहाँ पर आपको उसी को टाइप कर देना है। तो चलिए तो दोस्तों यहाँ पर हम लिखेंगे तो अपने भाषा में जो चाहे उसको आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं, देख सकते हैं, तो अभी तक हमें नहीं मिला है, ठीक है, अभी तक हमें Voter ID Card नहीं मिला है, इसी को हमने टाइप कर रहा है, देख सकते हैं। तो दोस्तों अपने भाषा में भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमने लिख लिया अभी तक हमें Voter ID Card नहीं मिला है। अगर आपका Voter ID Card खो जाता है तो उसको भी आप लिख सकते हैं कि मेरा Voter ID Card खो गया है, उसको यहाँ पर आप लिख सकते हैं। आप यहाँ पर हिंदी या फिर इंग्लिश में जो चाहे उससे आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों फिर यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन, तो सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा, choose option to collect voter ID card. तो आप अपना Voter ID Card किस द्वारा प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सेकंड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, हमें voter ID card post office के द्वारा चाहिए, तो यहाँ पर आप देखते हैं हमने सेलेक्ट कर लिया है। ऊपर में जो आपका ऑप्शन है ये आपको सीएससी सेंटर के द्वारा भी आप प्राप्त कर सकते हैं, या फिर आप नीचे जो ऑप्शन मिला है बीएलओ के द्वारा भी आप प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें voter ID card post office के द्वारा यहाँ पर प्राप्त करना है, इसलिए यहाँ पर हम पोस्ट ऑफिस को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू, तो सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से फॉर्म आ जाएगा, क्या क्या आपने फिल किया यहाँ पर सारा डिटेल शो करेगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो भी आपने फिल किया यहाँ पर आपका सारा डाटा यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, सबमिट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों सबमिट करने से पहले यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर उसी का voter ID card post office के द्वारा आता है जो अपना पूरा बायोडाटा यानी कि पूरा अपना डिटेल्स Voter ID Card में जो भी डिटेल्स दिया है वही डिटेल्स सारा आपको करेक्ट करेक्ट यहाँ पर फिल करना है। अगर आप थोड़ा सा भी गलती करेंगे तो आपका voter ID card post office के द्वारा फिर नहीं आएगा, इसलिए यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। तो यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर हमने सारा चीज़ सही सही यहाँ पर हमने फिल कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर हम सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
करने के बाद दोस्तों यहाँ।
यहाँ पर आप देखते हैं As your previous form is under process, please proceed after to completion for of previous form. तो दोस्तों यहाँ पर मेरा हो गया है और यहाँ पर मेरा अंडर प्रोसेस में चला गया। तो इस तरह से आप बड़े आसानी से इस तरह से कर सकते हैं। उस आप यहाँ से आप चाहे तो इसे कट कर सकते हैं। कट करने के बाद दोस्तों फिर आप सोचेंगे कि यहाँ पर मेरा हुआ या नहीं हुआ है। तो दोस्तों आपको इसी तरह फिर यहाँ पर आपको होम पेज में आ जाना है। आने के बाद फिर यहाँ पर आपको फोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, Replacement Of Voter ID, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं मेरा अभी भी अंडर प्रोसेस में है। ये आपको 24 आवर्स के अंदर ये आपका प्रोसेस कंप्लीट होता है। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगा। रेफरेंस आईडी मिलने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं कि आपका Voter ID Card बन रहा है, आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो स्टेटस चेक कर सकते हैं। मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हम वेट कर लेते हैं कि अगर मेरा अभी ही आ जाए तो काफ़ी अच्छा होगा, ताकि मैं आप लोग को दिखा सकता हूँ। और अगर नहीं आएगा तो इसका मतलब है कि 24 आवर्स के अंदर मेरा यहाँ पर रेफरेंस आईडी यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने वेट करा, लेकिन यहाँ पर अभी हमें अभी तक रेफरेंस आईडी नहीं मिला, यानी 24 आवर्स के अंदर यहाँ पर हमें प्राप्त हो जाएगा। यहाँ से आप दोस्तों रेफरेंस आईडी अगर आपको मिल जाता है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको मिल जाएगा ट्रैक स्टेटस, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना रेफरेंस आईडी यहाँ पर आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद यहाँ पर आपको ट्रैक योर स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से बड़े आसानी से घर बैठे ही आप पोस्ट ऑफिस के द्वारा ओरिजिनल Voter ID Card को मंगवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर रेफरेंस आईडी प्राप्त होने में आपको 24 आवर्स लग सकता है। यहाँ पर मेरा अभी नहीं हुआ है, तो इस तरह से आप बड़े आसानी से Voter ID Card ओरिजिनल मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगे, अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल कर लेना है। तो चलिए दोस्तों फिर हम एक ऐसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।